संत्रे का सेवन करने से किस तरीके से आप अपनी कॉलिस्टरॉल को कम कर सकते हैं क्योंकि संत्रे में कॉलिस्टरॉल बिल्कुल भी नहीं होता है तो कॉलिस्टरॉल को कम करने में यह काफी सहायक होता है संत्रे में उपस्तित फाइवर कॉलिस्टरॉल को कम करने में काफी मददगार होते हैं क्योंकि फाइवर पेट में उपस्तित अत्रिक्त कॉलिस्टरॉल को बाहर निकालने में काफी मदद करता है यदि आप इसके juice का सेवन करते हैं तो इसके juice के सेवन करने वाले लोगों में कम घनत वाले लिपोप प्रोटीन या खराब कोलिस्टरॉल का कम होना पाया गया है फ्रेंस जो लोग संत्रे का सेवन करते हैं उन लोगों को उन लोगों के सरीर में खराब कॉलिस्ट्रॉल की संख्या काफी कम हो जाती है इसके साथ ही फ्रेंस उन लोगों को मोटापा जैसी समस्याय नहीं होती है और मुटापे से जो लोग रसित हैं उन लोगों को भी संत्रे के सेवन करने से काफी फायदा होता है कॉलिस्टरॉल के इस तरह को कम करने में संत्रा काफी फायदे मंद होता है यदि आप kolesterol को कम करना चाहते हैं तो आप संत्रे का सेवन कर सकते हैं संत्रे के सेवन करना काफी फायदे मंद होगा और अगर आप इसके juice का सेवन करते हैं तो ये भी काफी फायदे मंद होता है संत्रे के जूस की अपेक्छा संत्रे में ज़्यादा फाइवर होता है जो की पेड़ संबंदी समस्याओं को दूर रखने में भी काफी हैल्फुल होता है तो अगर आप अपने कॉलिश्टोल को कम करना चाहते तो संत्रे का सेवन ज़्यादा मातरा में कीजे इसके साथ आप संत्रे के जूस का सेवन भी कर सकते हैं तो फ्रेंस यह एती चोटी सी जानकारी उमीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी वेल के आइकन को जरूर अन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर रहें तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख वाए और फ्रेंस अगर आपको इजानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें